छठ पूजा में अनेकों बार रहे हैं, छठ में, दीपावली में, होली में अनेकों बार हम लोग सब भाई मिल के एक साथ किए हैं। लेकिन अभी तो वो बाहर लंदन है। छठ पूजा रहता है, अगर वो इंडिया में रहते हैं तो गांव पे जरूर रहते हैं। जब भी अगर फ्री रहा हूँ, 10 साल के अंदर एक साल सिर्फ हम छठ व्रतियों को सामग्री नहीं बांटे। 2018 में मैं एक केस में फंस गया था, जिसके कारण मैं कस्टडी था, जेल में था, और मेरे पंचायत की जनता को मेरे कस्टडी रहने के कारण सामग्री नहीं मिल पाया।
मैया का ही आशीर्वाद है जो हम लोगों के पास है, जो हम लोग गरीब जनता को चाहते हैं कि उन लोग को तकलीफ नहीं हो, अच्छे से छठ करे। हर लोग खुशी का मौका है तो हर लोग खुशी से एंजॉय करे छठ पूजा को।
नमस्कार, आप लोग देख रहे हैं Bhojpuriya Tanatan. आज से छठ पर्व चालू हो गया है और आज हमारे साथ हैं खेसारी लाल यादव जी के बड़े भाई श्री बुलबुल मिश्रा जी। तो आइए हम उनसे बात करते हैं और साथ में उनकी पत्नी श्री रेखा मिश्रा जी। रेखा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Bhojpuriya Tanatan में।
पहले तो Bhojpuriya Tanatan को बहुत बहुत धन्यवाद, यहाँ पे आए हैं और जब से हम लोग वितरण कर रहे हैं तब से वो हैं और सब कुछ कवरेज किए हैं जो भी हम लोग बांटे हैं छठ पूजा व्रत के लिए। तो कुछ
आप कितने लोगों को प्रसाद वितरण किया आज आपने?
कम से कम 2000 लोग होंगे।
क्या क्या वितरण किया है आपने?
उसमें जो भी एक कलशुभ कार्ड का सामान होता है, गागल नींबू है, नारियल है, सेब, केला, साड़ी, मतलब जितना भी सामान छठ में लगता है सब चीज़ हम लोगों ने वितरण किया है।
और मोटरसाइकिल के रोड पर लगे।
आप काफी सालों से लोग प्रसाद वितरण कर रहे हैं, ये कहाँ से आइडिया है कि मैं प्रसाद वितरण करूँ और कहाँ कहाँ के लोग आपके पास आते हैं?
मेरे पति समाज सेवी हैं और ये इन्हीं का है कि नहीं, हम लोग जब से मुखिया नहीं थे तब से भी हम लोग ये वितरण करते हैं। और छठी मैया का ये मैं समझती हूँ कि ये हम लोग नहीं बांटते हैं, ये एक्चुअली में छठी मैया का ही आशीर्वाद है जो हम लोगों के पास है, जो हम लोग गरीब जनता को चाहते हैं कि उन लोग को तकलीफ नहीं हो, अच्छे से छठ करे। हर लोग खुशी का मौका है तो हर लोग खुशी से एंजॉय करे छठ पूजा को।
बोलो भैया, आपसे जानना चाहेंगे ये आइडिया कहाँ से आया कि मैं प्रसाद बांटूं और इतना भारी मात्रा में प्रसाद बांटूं?
मुझे शुरू से लोगों का सेवा करने में और लोगों का सेवा करने का मौका जो जब भी हमको मिलता, चाहे जो भी मौका मिला हो, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैंने लोगों को, मेरे चलते कुछ लोग अपने खुशी को जाहिर करते हैं जो कि और लोग नहीं कर पाते हैं। और छठ पूजा हिंदू का महापर्व है। जब से मैं इस गांव में आया हूँ, मोहब्बत प्रसाद गांव में, तब से आज तक मैं जब भी आज तक मैं जब भी अगर फ्री रहा हूँ, 10 साल के अंदर एक साल सिर्फ हम छठ व्रतियों को सामग्री नहीं बांटे। 2018 में मैं एक केस में फंस गया था, जिसके कारण मैं कस्टडी था, जेल में था और मेरे पंचायत की जनता को मेरे कस्टडी रहने के कारण सामग्री नहीं मिल पाया था। लेकिन उसके बाद मैंने जब निकला तो उसके बाद हर छठ में मैं छठ व्रतियों को वितरण करता हूँ। 2010 से मोहब्बत परसा पंचायत में मैं आया हूँ। उस समय से आज तक लोगों का सेवा करने में मुझे अच्छा लगता है और जो असहाय, कमज़ोर, गरीब परिवार के लोग हैं वो हमारे पास एक मतलब आस लेके आते हैं। उनको विश्वास है कि हम जिनके पास जा रहे हैं वहाँ ज़रूर मदद मिलेगा। उस उम्मीद पे हम लोग खड़ा रहने का प्रयास करते हैं, छोटा मोटा सेवा करते रहते हैं जनता के बीच में।
जैसा कि अभी आपने बताया कि आप जब से मोहब्बत परसा में आए हैं, मतलब आप यहाँ के स्थानीय निवासी नहीं हैं,
मोहब्बत परसा मेरा जन्मभूमि तो नहीं है, लेकिन मेरा गांव है। मेरे पिताजी का जन्मभूमि है, मेरे बाबा जी का जन्मभूमि है और मेरा जन्मभूमि मेरा ममहर चौखरा है।
जहाँ से आपको नाम मिला श्री बुलबुल मिश्रा,
और मेरा जन्मभूमि चौखरा है, कर्मभूमि छपरा है, दहियावा टोला, और रणभूमि मोहब्बत परसा है।
जहाँ से आपको नाम मिला, नाम कहीं और से मिला, जगह कोई मिला और लास्ट में आप कहीं और आ गए और वहाँ के लोगों की सेवा करते हैं।
लोग बोलते हैं ना कि कितना भी आसमान पे लोग जाएगा धरती पे ही आएगा, तो ये मेरा धरती है, ये मेरा गांव है, मुझे इस गांव से प्यार है, मुझे इस गांव के लोगों से, मुझे इस गांव के अगल बगल के लोगों से प्यार है। और मेरे गांव के अगल बगल के जितने भी कमज़ोर लोग के हैं वो लोग भी मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और उम्मीद हम पे रखते हैं, उम्मीद ज़्यादा रखते हैं।
अच्छा, कुछ भी करने में किसी न किसी काम के लिए उद्देश्य होता है। ये छठ प्रसाद वितरण करने में आपका उद्देश्य क्या है?
मेरा उद्देश्य यही है कि मैं गरीबों के दिल में राज करना चाहता हूँ, इसलिए मैं गरीबों का सेवा करता हूँ।
कोई स्वार्थ नहीं है,
स्वार्थ हमें आज तक किसी स्वार्थ तो अगर रहता तो मैं सेवा नहीं करता। स्वार्थी आदमी सेवा नहीं करते हैं, सेवा वही करते हैं जो स्वार्थी नहीं रहते हैं।
सेवा निस्वार्थ भाव से होता है।
सेवा निस्वार्थ। और बताइए, आप कैसे फिलहाल मुखिया हैं, आप जगह जगह घूम रहे हैं पूरे गांव में, क्या समस्या है इस गांव की और क्या आपने सॉल्व किया है और क्या आगे सॉल्व करना है आपको?
मतलब मेरे निजी कोष से तो जो समस्या है तत्काल हम लोग उसको सॉल्व कर देते हैं, लेकिन अगर सरकारी समस्या है तो उसको समझना पड़ता है, फिर वो धीरे धीरे सॉल्व हो रहा है, होता है।
जैसे कि मैं ही इस गांव में आया और मेरे को काफ़ी कठिनाई हुई आने में, सड़क है, एक बच्चा मेरे साथ था लेकिन हम लोग उसको बिठा के नहीं लाए। तो लगता है कि इस गांव में आने के लिए सड़क की अच्छी व्यवस्था होनी चाहिए, उसके लिए आप क्या कर रहे हैं?
हाँ, होनी चाहिए। वो मुख्यमंत्री सड़क योजना है, तो वो पंचायत से रिलेटेड नहीं है, लेकिन उसका टेंडर हो गया है काम।
सड़क का और उसका टेंडर हो गया है, और उसका टेंडर हो गया है, काम।
Khesari lal yadav जी आपके बहुत करीबी हैं, कभी छठ पूजा में आपके साथ रहे हैं?
छठ पूजा में अनेकों बार रहे हैं, छठ में, दीपावली में, होली में अनेकों बार हम लोग सब भाई मिल के एक साथ किए हैं, लेकिन अभी तो वो बाहर लंदन है। छठ पूजा रहता है, अगर वो इंडिया में रहते हैं तो गांव पे जरूर रहते हैं।
ठीक है, नमस्कार दोस्तों, ये हमारे साथ है समाज सेवी श्री बुलबुल मिश्रा जी और साथ में उनकी धर्मपत्नी श्री रेखा मिश्रा जी। आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।